Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देखिए ये कितना soft और स्पॉन्जी है। इसको आप Burger Bun में भी ले सकते हैं और ऐसे भी खाएंगे तो भी बहुत टेस्टी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। एक कढ़ाई में पानी ले लूँगी नॉर्मल, दो चम्मच मैदा, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको लो फ्लेम पर कुक करेंगे, अराउंड एक मिनट कुक करेंगे लो फ्लेम पर, जब तक कि वो थिक ना हो जाए। लेकिन हाँ, लगातार इसको चलाते रहेंगे। धीरे धीरे देखिए वो थिक हो रहा है। ये काफ़ी अच्छी तरह थिक हो गया है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने तक वेट करेंगे। तब तक प्रोसेस स्टार्ट करते हैं दूसरा। एक बर्तन में मैं फिर से वार्म वाटर ले रही हूँ, salt, चीनी, ड्राई yeast ले रही हूँ, milk powder, और फिर से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ईस्ट जो है राइज हो गया। अब इसमें मैं मैदा डालूंगी, जो हमने प्रिपेयर किया था मिक्सचर वो डालूंगी इसमें, और अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेंगे। इनकेस अगर वो बहुत थिक रहता है डो तो एक या दो चम्मच पानी डाल सकते हैं। वार्म वाटर डालकर अच्छी तरह उसको डो बना लेंगे। यहाँ पे मैं तीन चम्मच तेल लूँगी, लेकिन एक बार तेल नहीं डालूँगी, थोड़ा-थोड़ा डालूँगी। जैसे अभी मैं एक चम्मच डाल रही हूँ तेल, और फिर मैं, जब ज़रूरत पड़ेगा नीड के टाइम पर तब मैं फिर से oil डालूँगी। तो पूरे Bun Recipe में मैं तीन चम्मच ही तेल यूज़ करूँगी। यहाँ फिर मैं एक चम्मच डाली हूँ और अच्छी तरह नीड करेंगे। 15 टू 20 मिनट्स में ये काफ़ी soft और नॉन स्टिकी डो बन जाएगा। कभी स्ट्रेच और फोल्ड करके उसको करेंगे, कभी अच्छी तरह उसको मसल कर डो बना लेंगे। यहाँ मैं फिर एक चम्मच तेल ले रही हूँ, तो अभी तीन चम्मच तेल कंप्लीट हो गया। अब मैं इसमें तेल नहीं डालूंगी, पर अच्छी तरह उसको मसल कर गूंद लेंगे। धीरे-धीरे जो आटा है वो काफ़ी अच्छा नॉन स्टिकी होता जाएगा। ये ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। तो एक बर्तन को मैं oil से ग्रीस कर लूँगी।
और जो डो को रेडी की हूँ वो उसमें मैं अच्छ, पहले अच्छी तरह उसको टक कर लेंगे, सभी तरफ़ से उसको पैक कर लेंगे। और ग्रीस किए हुए बर्तन में रख कर ऊपर से भी थोड़ा oil से ब्रश कर लूँगी और कवर करके एक घंटे के लिए इसको राइस करने के लिए छोड़ देंगे। अभी एक घंटे के बाद देखिए ये बहुत ही अच्छा रेडी हो गया है डो, बहुत ही soft है। तो इसको हम लोग पंच कर लेंगे। उसके पहले हाथ को भी अच्छी तरह oil से ग्रीस कर लेंगे, नहीं तो आटा जो है पूरे हाथ में लग जाएगा। अभी बस कुछ सेकंड वापस से इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके इसको एक लॉग का शेप दे देंगे और लॉग का शेप देने के बाद इसको six equal divide equal portion में डिवाइड कर लेंगे। अभी यहाँ पे मैं सूखा आटा नहीं लगा रही, इनकेस अगर ये चिपकता है हाथ में तो आप हाथ में सूखा आटा लगाकर अच्छी तरह क्रैक फ्री बॉल्स रेडी कर लीजिए और अच्छी तरह उसके पीछे साइड पैक कर लीजिए। हाथ को घुमाकर सारे क्रैक्स को कवर कर लीजिए और ग्रीस किया हुआ baking ट्रे में अच्छी तरह रखेंगे। ऐसे ही मैं दूसरा बॉल भी रेडी कर रही हूँ। ये हाथ में मेरे नहीं चिपक रहा है, इसलिए मैं यहाँ पे सूखा आटा नहीं ले रही हूँ। इनकेस आपके हाथ में चिपकेगा तो आप सूखा आटा लेकर इसको अच्छी तरह बॉल बना सकते हैं। और ऐसे ही मैं सारे बॉल को रेडी कर लूँगी और ग्रीस किए हुए baking ट्रे में थोड़ा गैप दे के रखूँगी। और इसको वापस से मैं एक टॉवल से कवर करके आधा घंटा से चालीस मिनट तक रेस्ट करने के लिए रखूँगी। ये देखिए अभी ये ऑलमोस्ट डबल हो गया है। अब मैं इसमें नॉर्मल पानी से ब्रश कर रही हूँ। अच्छी तरह ब्रश कर लेंगे नॉर्मल वाटर से ही। और मैं यहाँ पे वाइट सीजमे सीड्स ले रही हूँ, उससे करके बेक कर लूँगी। बेक करने के बाद तुरंत इसमें मेल्टेड बटर से अच्छी तरह ब्रश कर लूँगी। और वापस से इसको कवर करके जब तक वो ठंडा ना हो, अराउंड आधा घंटा उसको छोड़ देंगे। ये मेरा सेकंड बैच भी रेडी हो गया है। इसको भी मैं बटर से ब्रश कर रही हूँ और कवर करके रख दूँगी आधे घंटे के बाद। जब तक ये ठंडा ना हो जाए तब तक कवर रखेंगे अराउंड आधा घंटा तक। आधे घंटे के बाद देखिए ये अभी कितना soft और स्पॉन्जी है। ये बहुत ही soft और स्पॉन्जी बन बनता है। तो अब मैं इसको कट करके भी दिखाती हूँ कि अंदर भी कितना अच्छा से ये बन जो है कुक हुआ है, बेक हुआ है। ये देखिए काफ़ी अच्छा है और टेस्ट भी इसकी काफ़ी अच्छी आती है। Thanks for watching.